बच्चों तो Social Pharmacy का चैप्टर नंबर थर्ड का है part number second, nutrition and health. पहले पार्ट में हम लोगों ने बेसिक्स ऑफ न्यूट्रिशन और मैक्रोन्यूट्रिएंट्स के बारे में बात करी थी। इस वीडियो में हम लोग माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की बात करेंगे। जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स कितने दो तरीके के होते हैं, कौन से? एक होते हैं आ, आपके Vitamins और दूसरे कौन से होते हैं? Minerals होते हैं, राइट। तो इन दोनों के बारे में हम लोग आज डिटेल में बात करेंगे। देखो क्या है कि आपके syllabus में बहुत डीप में नहीं है, लेकिन M C Q point of view से अब क्या डीप है और क्या सुपरफिशियल है, सिंपल चीज है ना, तो हमको पढ़ना लगभग सब कुछ पड़ेगा, राइट। तो ठीक भाई, आज का टॉपिक कंप्लीट डेडिकेटेड होगा माइक्रो न्यूट्रिएंट्स पे, छोटा सा वीडियो रहेगा, ठीक। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे इसकी importance of water and fibre in diet, means हमारे डाइट में वाटर और फाइबर्स का क्या इंपॉर्टेंस है, राइट, इसके बारे में नेक्स्ट में बात करेंगे। प्रीवियस में माइक्रोन्यूट्रिएंट्स जो आपके कार्बोहाइड्रेट थे, प्रोटीन थे, फैट थे, है ना, लिपिड्स थे, इन सब के बारे में हमने बात करी थी। चलो भाई स्टार्ट करते हैं माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। अब माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का मतलब क्या, जो हमारी बॉडी में बहुत कम मात्रा में इस्तेमाल किए जाते हैं, मीन्स हमारी बॉडी को बहुत कम अमाउंट में जरूरत पड़ती है, इसीलिए इनको हम माइक्रोन्यूट्रिएंट्स बोलते हैं, मीन्स कम अमाउंट में, राइट। लेकिन ये होते बहुत जरूरी हैं। जैसे Vitamins की बात करें, vitamins are group of related substance present in small amount in food stuff, means foods में फूड्स में इवन फ्रूट्स में, दोनों में क्या बहुत स्मॉल अमाउंट में Vitamins प्रेजेंट होते हैं। और हमारी बॉडी को भी Vitamins बहुत स्मॉल अमाउंट में जरूरत पड़ती है, लेकिन जरूरत जरूर पड़ती है। क्यों? क्योंकि अगर बॉडी में आपके किसी भी तरह की कोई बीमारी हुई, एक्स वाई जेड कोई बीमारी होती है, तो आपकी बॉडी में किसी न किसी Vitamin की कमी जरूर है, किसी न किसी Vitamin की। मींस जैसे सपोज करो nightblindness हो गई, मतलब vitamin A की कमी हो गई। किसी किसी के स्किन का कलर चेंज हो जाता है, स्किन के कलर का चेंज होना, जैसे खूब गोरा गोरा चेहरा है, है ना, लड़कियों के केस में खूब, जो लड़कियां बहुत गोरी गोरी सी होती हैं उनके क्या चेहरे पे काला काला सा हो जाता है, झाई बोलते हैं जिसको, है ना, गांव वगैरह में क्या झाई बोलते हैं, मींस स्किन का कलर छोड़ देती तो क्या चेहरा बाकी का खूब गोरा गोरा सा रहता है, स्किन गोरी गोरी, लेकिन वहां पे क्या जहां पे पिंक होना चाहिए वहां पे क्या काला पड़ जाता है, तो वो खूबसूरती को खराब करता है। क्या है ये? विटामिन बी की कमी से, बी वन जिसको क्या बोलते हैं, बेरी बेरी का रोग, फोड़े फुंसी निकल आते हैं, चेचक निकल आते हैं, ये सब किसकी कमी से? विटामिन बी वन की कमी से, जिसको क्या बोलते हैं, बेरी बेरी का रोग, राइट। तो मींस किसी भी तरह का कोई त्वचा संबंधी रोग हो या एक्स वाई जेड, मैंने कहा ना कोई भी बीमारी हो शरीर में, कोई किसी का शरीर काफी हैवी हो गया, पेट खूब निकला हुआ है, हाथ पैर एकदम दुबले दुबले से हो गए, है, सूखा सा सूखा सा बंदा हो गया, क्या बोलोगे उसको कि सूख गया है। अब मैंने क्या कहा कि हमेशा किसी न किसी चीज की कमी, कोई ना कोई Vitamin, तो अगर कोई सूखा सूखा हाथ पैर खूब पतले पतले, बाकी शरीर बड़ा सा, vitamin D की कमी हो गई है ना। अब vitamin C की बात की जाए, vitamin C में क्या, अब दांतों की प्रॉब्लम, दांतों से खून गिरना, बैड स्मेल आना, पायरिया हो जाना, है ना, दांत अजीब से हो जाने, ये सब काहे की कमी, Vitamins की कमी से, vitamin C की कमी। तो कहने वाला आपकी बॉडी में अगर कभी भी किसी भी चीज की कमी होती है, it means की बॉडी में कोई ना कोई Vitamins कम है। आप किसी भी डॉक्टर को दिखाओगे जाके तो यही कहेगा कि आपकी बॉडी में ये Vitamins कम है। तो बहुत मेजर रोल है इसका। खाना तक सही से आप चाहे जितना हेल्दी खाना खा लो, अगर Vitamin की कमी है तो खाना आपको सही से डाइजेस्ट नहीं होगा। खूब कैल्शियम खाते हैं लोग, कैल्शियम की गोली भी खा लिए, बचपन से खूब दूध भी पी रहे हैं, दो दो तीन तीन गिलास दूध पी रहे हैं, फिर भी डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर क्या बोलता है, इनकी हड्डियां कमजोर हैं। क्यों कमजोर है? इनको कैल्शियम की कमी है। अब बताओ, आप सोच के देखो कि आदमी कैल्शियम की गोली भी खा रहा है, दो दो गिलास सुबह शाम दूध भी पी रहा है, है? अंडे भी खा रहा है, मीन्स हर वो सोर्स जहां से कैल्शियम मिलता है हर वो चीज इस्तेमाल करता है। उसके बाद भी डॉक्टर क्या बोलता है कि भाई कैल्शियम की कमी है। गांव का कोई आदमी होगा तो लड़ जाएगा डॉक्टर से कि पागल हो गया डॉक्टर साहब, अब इससे ज्यादा आप सीधा सीधा कैल्शियम की गोली ही खा ले रहा हूं, उसके बाद भी हमारी बॉडी में कैल्शियम की कमी। तो मैंने कहा ना डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से, अब अगर कैल्शियम आप सफिशिएंट अमाउंट में ले रहे हो फिर भी अगर आपकी बोन्स कमजोर हैं, it means कोई ना कोई ऐसा Vitamin है जो इसके डाइजेशन में, इसके एब्जॉर्प्शन में हेल्प करेगा, मींस vitamin डी थ्री। अगर vitamin डी थ्री की कमी आपकी बॉडी में है तो चाहे जितना कैल्शियम खा लो, कैल्शियम एब्जॉर्ब ही नहीं होगा, उसका डिपोजिशन ही नहीं होगा, समझे? तो vitamin डी थ्री आप देखे होंगे कि जब बहुत सारी ऐसी कैल्शियम की टैबलेट्स आती हैं जो vitamin डी थ्री के साथ आती हैं, उसमें vitamin डी थ्री मिला हुआ होता है, राइट। तो कहने का मतलब डायरेक्ट इनडायरेक्ट, मतलब एक ओवरव्यू के लिए समझो कि कोई भी बीमारी आपके पूरे शरीर में है तो अगर आप उसका इन्वेस्टिगेशन करोगे तो आपको यही पता चलेगा कि किसी न किसी Vitamin की कमी जरूर है, ठीक। बहुत मेजर रोल, लेकिन अमाउंट में बहुत कम। वही कहते हैं ना, छोटा पैकेट बड़ा धमाका, right. Necessary for the body function normally, body को सही तरीके से, बॉडी को एक्सटर्नली भी सही तरीके से, और बॉडी के अंदर का जो मैकेनिज्म है, बायोकेमिकल रिएक्शंस हमारी बॉडी के अंदर हो रही हैं, उसमें भी ये कैटलिस्ट का काम करते हैं। बहुत सारे एंजाइम्स के फॉर्मेशन में इनका इस्तेमाल होता है, बहुत सारे हार्मोन्स के फॉर्मेशन में इन Vitamins का इस्तेमाल होता है। जैसे स्टेरॉइड हार्मोन, हमारा vitamin D बहुत इस्तेमाल किया जाता है उसके फॉर्मेशन में, राइट। तो vitamins are also called protective food, means ये हमारी बॉडी को प्रतिरोधक क्षमता, मींस किसी भी आ, बीमारी से लड़ने की ताकत, इम्यूनिटी को स्ट्रांग करते हैं।
ठीक है, तो इसको क्या प्रोटेक्टिव फूड भी बोलते हैं माइक्रोन्यूट्रिएंट्स यानी Vitamins को। They are grouped together because as their name implies they are vital factor in diet. बहुत वाइटल फैक्टर है किसमें, डाइट में। ठीक, अब क्लासिफिकेशन की बात करें, Vitamins की क्लासिफिकेशन, दो तरह के Vitamins होते हैं। एक होते हैं फैट सॉल्युबल, फैट को हिंदी में बोलते हैं वसा, वसा में जो घुलनशील होते हैं उनको बोलते हैं फैट सॉल्युबल। वसा में जो Vitamins घुलनशील हैं उन Vitamins को क्या बोलते हैं, वसा सॉल्युबल या वसा में घुलनशील Vitamins. ये कौन से होते हैं, ए डी ई के, एडेक, है ना, इनको इन शॉर्ट क्या बोलते हैं, एडेक। ठीक, ए डी ई के। अब ये जो Vitamins है इनको डेली हमें लेने की जरूरत नहीं, हाँ, डाइट के साथ हमेशा लेने की जरूरत नहीं है, लेकिन बॉडी में कमी नहीं होनी चाहिए। अच्छा, रोज लेने की जरूरत इसलिए नहीं है क्योंकि ये क्या है, फैट सॉल्युबल है। तो जब फैट सॉल्युबल है, पानी में ये घुलनशील नहीं है, और जब पानी में घुलनशील नहीं है तो इनका जो एक्सक्रीशन है यूरिन के साथ वो नहीं होता। जब यूरिन के साथ एक्सक्रीशन नहीं होता तो ये जो फैट ग्लोब्यूल्स हैं हमारी बॉडी में, एडिपोज टिश्यूज हैं, वहां पे स्टोर्ड रहते हैं और जैसे जैसे जरूरत पड़ती है, जैसे जैसे जरूरत पड़ती है इनका यूटिलाइजेशन हो जाता है, राइट। तो एक सफिशिएंट अमाउंट में स्टोर रहते हैं, इसीलिए इनको रोज लेने की जरूरत नहीं पड़ती। कौन कौन से, एडेक, ए डी ई के याद रखो। Fat soluble vitamin fat solvent में सॉल्युबल होते हैं, they are insoluble in water, simple सी चीज। दूसरी बात आती है वाटर सॉल्युबल Vitamins की। वाटर सॉल्युबल Vitamins में vitamin B और vitamin C आता है। फॉलिक एसिड बोलते हैं, बट ये फॉलिक एसिड भी पार्ट है vitamin B का ही। Vitamin B, vitamin B complex means लगभग नौ दस Vitamins का एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है जिसको बोलते हैं vitamin बी कॉम्प्लेक्स, राइट। इसको अगर बोला जाए तो उन्नीस सौ बारह में उन्नीस सौ बारह में एक फुंक साइंटिस्ट थे। कौन थे? नाइनटीन ट्वेल्व में एक फुंक थे साइंटिस्ट। इन्होंने निकाला था किससे, ये जो चावल होता है राइस, इसकी जो ऊपरी लेयर होती है उसका इन्वेंशन मींस उस पर रिसर्च कर रहे थे और वहां से इन्होंने vitamin बी को निकाला। बाद में सक्सेसिवली और स्टडी की गई, डीप में गए तो फिर उसी के और डेरिवेटिव्स निकल गए जिसको रेस्पेक्टिवली उन्होंने B one, B two, B three, B four, B five का नाम दे दिया, राइट। लगभग लगभग आठ दस Vitamins का इन्होंने डेरिवेटिव और निकाला जिसको मिला के क्या बता दिया, बी कॉम्प्लेक्स। अब सबसे बड़ी चीज, Vitamin की ध्यान रखो कि Vitamin B अगर बात की जाए तो बी कहां से मिल रहा है? चावल की आउटर लेयर से। आजकल लोगों को स्किन का रोग खूब होता है, सूखा रोग खूब होता है, स्किन का डिकलरेशन खूब होता है, झाई खूब होती है। क्यों? क्योंकि भाई अच्छा Vitamin B ताकत भी खूब देता है। पहले क्या होता था, आजकल कुकर में खाना बनता है, है ना। दूसरा राइस कैसा रहता है? पॉलिश्ड राइस रहता है। अब Vitamin B कहां मिलता है? चावल की आउटर लेयर में। अब जब अब पॉलिशिंग हो गई, पॉलिशिंग हो गई चावल की, तो आउटर लेयर तो चली गई, मतलब Vitamin B आपको मिलने से रहा। Vitamin, आप देखो घर घर में Vitamin बी कॉम्प्लेक्स मिलेगा, हर घर में। लोगों का डाइजेशन ठीक नहीं है, क्यों? क्योंकि जो Vitamins आपका डाइजेशन ठीक कर रहा था वो तो पॉलिश में निकल गया। अब क्या बचा? खाओ कार्बोहाइड्रेट खाली। बात समझे? तो जिन कंट्रीज में पॉलिश्ड राइस खाया जाता है या गोल्डन राइस खाया जाता है, जो गोल्डन राइस होता है, गोल्डन राइस बोलते हैं, गोल्डन राइस में Vitamin B नहीं मिलता। राइस तो राइस, लेकिन उसमें Vitamin B नहीं मिलता है, याद रहे, उसमें मिलता है vitamin A. बाकी के सब राइस में Vitamin B मिलता है, लेकिन अगर पॉलिश्ड राइस है तो Vitamin B की मात्रा बहुत कम होगी। इसीलिए आजकल स्किन के रोग खूब होते हैं। ठीक, तो ये बात आई। तो हाँ, वाटर सॉल्युबल Vitamin की बात करें तो what B और सी ऑब्लिक में फोलिक एसिड, जो कि बी का ही पार्ट अभी हम देखेंगे, ये जो होते हैं ये वाटर सॉल्युबल होते हैं। जितनी जरूरत होती है शरीर को, ये डाइट से लिए जाते हैं, जितनी जरूरत शरीर को होती है उतना शरीर उसका इस्तेमाल करता है, जो बचा हुआ होता है वो यूरिन के रास्ते से निकल जाता है बाहर, मीन्स उसका एक्सक्रीशन हो जाता है यूरिन के साथ। इसीलिए जो वाटर सॉल्युबल Vitamin है ये हमको रोज डेली हमको फूड के साथ चाहिए, इनका स्टोरेज नहीं होता। जितना जरूरत है उतना शरीर में इस्तेमाल हो जाएगा, यूटिलाइज हो जाएगा, जितना बचा हुआ है वो यूरिन के साथ बाहर चला जाएगा, कहीं स्टोरेज नहीं है। फैट सॉल्युबल का स्टोरेज होता है, तो ये डिफरेंस याद रखना, ठीक है। Best source of micronutrients in our diet are fruit and vegetables. Simple सी चीज है, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हमारे कहां पे, जो डाइट लेते हैं हम, फ्रूट्स लेते हैं, जो हरी सब्जियां खाते हैं, ये हमारे बेस्ट सोर्स होते हैं, कहे कि माइक्रोन्यूट्रिएंट्स यानी Vitamins और minerals के, राइट। अब शुरू करें, vitamin deficiency can occur as a result several factor. Several factor में क्या, डिक्रीज डाइटरी इंटेक। अब डाइट की जब बात की जाए तो एक बैलेंस डाइट और हेल्दी डाइट की बात की जाती है।
हेल्दी डाइट या बैलेंस डाइट कम, अब भाई कोई पिज्जा बर्गर खूब दबा के खाए, पेट भर ले यहां तक, और उसके बाद कहे हमको जो है संपूर्ण आहार मिल गया, कंप्लीट फूड, हमने बैलेंस डाइट ले ली, तो वो बैलेंस डाइट नहीं होती। ठीक, बैलेंस डाइट का चैप्टर यही है, इसी चैप्टर में हम नेक्स्ट वीडियो में क्या बैलेंस डाइट या नेक्स्ट टू नेक्स्ट में बैलेंस डाइट के बारे में बात करेंगे। Decrease absorption of vitamins in the intestine, किसी भी रीजन से अगर Vitamins का एब्जॉर्प्शन कम होता है तो विटामिन डिफिशियंसी डिजीज हो जाती है, या फिर अगर डाइट के साथ Vitamins का इंटेक कम किया जाता है तो डिफिशियंसी हो जाती है। Increase need of particular vitamin such in some disease states, है ना, किसी बीमारी में कोई बीमारी किसी को हो गई, सपोज करो किसी को स्किन रोग हो गया जिसको क्या बोलते हैं, बेरी बेरी, क्या बोले, बेरी बेरी का रोग हो गया, है ना। ये जो ज्यादा गोरे लोग होते हैं, जो लड़कियां बहुत गोरी होती हैं, उनको बेरी बेरी खूब होता है, जिसमें सबसे कॉमन झाई सबसे कॉमन होता है, राइट, या फोड़े फुंसी खूब होते हैं उनके चेहरे पे, इसका मतलब उनको बी वन की कमी है, vitamin B one beri beri, right. तो अब अगर किसी को स्किन रिलेटेड डिजीज है, स्किन डिकलरेशन हो रहा है, इसका मतलब उसको विटामिन बी वन की कमी है। अब विटामिन बी वन की कमी है तो ऐसी स्टेज में बी वन का इंटेक ज्यादा होगा, बी वन से रिलेटेड उनको न्यूट्रास्यूटिकल्स की जरूरत पड़ेगी, राइट। तो ऐसे केस में इस पर्टिकुलर विटामिन को ज्यादा लिया जाता है। अब बात करें का है कि fat soluble vitamin one by one, जिसको क्या बोलते हैं, एडेक, याद रहे एडेक, है ना, ए डी ई के, ये कौन सा फैट सॉल्युबल, एम सी क्यू में खूब पूछे जाते हैं। vitamin A की बात करें, vitamin A को बोलते हैं हम रेटिनॉल। पहला एग्जाम्पल, पहला एम सी क्यू का question, retinol and provitamin, and provitamin, ठीक, बीटा कैरोटीन भी बोलते हैं, और बीटा कैरोटीन से ज्यादा कैरेट में सबसे ज्यादा vitamin A पाया जाता है, ठीक, बेस्ट सोर्स बोलते हैं, which some of which converted into retinol in the intestinal mucosa, ठीक। Vitamin A participate many body function. Vitamin A जो है एक ऐसा Vitamin है कि आपकी बॉडी में किसी भी तरह का कोई रोग हो जाए, सबसे पहले लड़ने वाला Vitamin आपकी बॉडी में होगा कौन सा, vitamin A. किसी भी तरह की कोई डिजीज है, सबसे पहले vitamin A आके उससे लड़ जाएगा। वैसे अगर स्पेसिफिक डिफिशियंसी डिजीज की बात की जाए तो nightblindness, nightblindness vitamin A की कमी से होती है। मींस ऐसे लोग जिनको कम रोशनी में नहीं दिखता या साफ साफ नहीं दिखता, राइट, इसीलिए nightblindness बोलते हैं उसको। ओके, अच्छा, बॉडी फंक्शन जैसे नॉर्मल विजन को मेंटेन रखने के लिए vitamin A चाहिए। It is necessary for the integrity normal function the glandular and epithelial tissue lining, intestinal, respiratory, urinary tract, eye और स्किन। मैंने कहा ना बहुत वाइड वैरायटी में, बहुत ब्रॉड स्पेक्ट्रम में इसका इस्तेमाल होता है vitamin A का, उससे रिलेटेड हो चाहे ना हो। जैसे कुछ लोग होते हैं कहीं भी किसी का भी झगड़ा हो वो कूद जरूर जाते हैं उसमें बीच बचाव करने या मारपीट करने। तो ऐसे ही vitamin A होता है, उसको ये नहीं पता कि भाई बात क्या है, लेकिन ये लड़ने जरूर पहुंच जाएगा, आपकी बॉडी को डिफेंड जरूर करेगा, इसीलिए vitamin A की जरूरत बॉडी को बहुत ज्यादा होती है। ठीक है, सपोर्ट किसमें? स्केलेटल ग्रोथ में। अब सोचो कितने फंक्शन हो गए। एंटी इन्फेक्टिव, किसी भी तरह का कोई इंफेक्शन लगा हो तो vitamin A की जरूरत पड़ती है। सोचो हमें तो केवल कलर ब्लाइंडनेस पता, ये nightblindness पता था, लेकिन स्केलेटल सिस्टम की ग्रोथ में भी यही इस्तेमाल होता है, राइट। तो कहने वाला vitamin A बहुत ग्लोबली इस्तेमाल होता है। ठीक, अब डिफिशियंसी से nightblindness मेजर। अब nightblindness मींस आंख से रिलेटेड कोई भी डिजीज हो, ocular manifestation also cause anorexia, growth retardation, इंसान की ग्रोथ बहुत अच्छे तरीके से नहीं हो पाती vitamin A की कमी से। सोर्स क्या है? अगर बेस्ट सोर्स की बात की जाए तो पीला फल, कोई भी पीला फल ले लीजिए, पीले फल में vitamin A खूब मात्रा में होता है। वैसे तो बेस्ट फ्रूट बोलते हैं पपाया को, कोई ऐसा Vitamin नहीं है जो पपाया में नहीं मिलता, नो एक्सेप्शन, कोई ऐसा नहीं है। Vitamin A की भरपूर मात्रा रहती है। ठीक, तो सिंपली जो है बाकी कैरेट वगैरह में तो रहता ही है, एग हो गया, चीज हो गया, मिल्क हो गया, butter, fish liver oil, green leafy vegetables, colour fruit, colourful fruit, खासकर येलो कलर। कलरफुल इसलिए कैरेट भी देखो कलरफुल होती है ना, खूब होता है कैरेट में। वेजिटेबल्स लाइक कौन सी वेजिटेबल, कैरेट हो गया, टोमेटो हो गया, स्वीट पोटैटो हो गया और गोल्डन राइस एग्जाम्पल में याद रहे, क्योंकि जब राइस की बात आती है तो राइस में सबसे ज्यादा विटामिन बी पाया जाता है, मींस बी कॉम्प्लेक्स पाया जाता है। अगर कभी कंफ्यूजन क्रिएट करना हुआ एग्जामिनर को तो एग्जामिनर सबसे पहले विटामिन बी में लिख देगा गोल्डन राइस और वहीं तुम कंफ्यूज हो जाओगे, क्योंकि राइस में तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स खूब होता है, vitamin B, B one, B two, B three खूब मात्रा में पाया जाता है। लेकिन गोल्डन राइस ऐसा होता है जिसमें कोई भी विटामिन बी नहीं पाया जाता। जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के दस सीरीज हैं उनमें से कोई भी विटामिन गोल्डन राइस में नहीं पाया जाता, जबकि राइस बेस्ट सोर्स होता है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का, राइट। तो ये खास ध्यान रखना, जहां कंफ्यूज कराना होगा विटामिन गोल्डन राइस में vitamin A मिलता है। ओके, अब vitamin D की बात करें जिसको हम बोलते हैं कैल्सीफेरॉल। ठीक, कैल्सीफेरॉल जो देखो विटामिन एक होता है डी टू, एक होता है डी थ्री। डी टू को बोलते हैं कैल्सीफेरॉल और डी थ्री को बोलते हैं कोले कैल्सीफेरॉल। ये जो कोले कैल्सीफेरॉल होता है ये इंटरफेयर करता है कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन में। अगर इसकी मात्रा कम है, इस विटामिन की मात्रा कम है, तो कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन बॉडी में नहीं होता। Out of two forms, cholecalciferol found in animal fat and fish liver oil. इसका सोर्स एनिमल फैट और fish liver oil. It is also derived exposure of cholesterol to the ultraviolet rays.
अल्ट्रावायोलेट कोलेकैल्सीफेरॉल, जब देखो नाम से पता चलता है कोलेस्टेरॉल, इसका डेरिवेशन कहां से होता है, डेरिवेटिव कहां से, कोलेस्टेरॉल से। जब बॉडी में कोलेस्टेरॉल हमारी मसल्स में, हमारे एडिपोज टिश्यूज में, ब्लड वेसल्स में ज्यादा होता है तो वहां से जो हाई डेंसिटी लिपिड होता है वो उसको वहां से खींच के लीवर तक लेके आता है। लीवर के अंदर उसका क्या होता है, डिग्रेडेशन होता है, और डिग्रेडेशन होने के बाद एक प्रोडक्ट मिलता है विटामिन डी थ्री यानी विटामिन डी कोलेकैल्सीफेरॉल। ठीक, जब यूवी लाइट का एक्सपोजर होता है हमारी स्किन में तो ये कन्वर्ट होता है किसमें, विटामिन डी थ्री कोलेकैल्सीफेरॉल में। ठीक, कैल्सीट्राइऑल, कैल्सीट्राइऑल से कोलेकैल्सीफेरॉल। ठीक है, एक्सपोजर किससे, यूवी लाइट से, यूवी रेज से। Calciferol may be derived from exposure of plant sterol, plant sterol से भी मिलता है। Ergosterol to ultraviolet rays, plant sterol और प्लांट स्टेरॉल में कौन सा, ergosterol. Okay, it is stored largely in fat depots. हमने कहा था कि फैट सॉल्युबल Vitamin यानी वसा में जो घुलनशील Vitamins हैं वो हमारी बॉडी में स्टोर्ड होते हैं। स्टोरेज होता है कि अगर कुछ दिन हमने नहीं लिया तो हमारा काम चल जाएगा, इसीलिए कुछ लोग अंधेरे में भी रहेंगे तो भी विटामिन डी की डिफिशियंसी जल्दी नहीं होगी। It promote the intestinal absorption of calcium and phosphorus. जिनकी भी बॉडी में विटामिन डी की कमी होगी उनकी बोन्स कमजोर होती हैं। क्यों कमजोर होती हैं? क्योंकि बोन के फॉर्मेशन के लिए कैल्शियम और फास्फोरस की सबसे ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है। अब खा तो लो तुम चाहे जितना, लेकिन जब वो एब्जॉर्ब ही नहीं होगा हमारी बॉडी में जाके तो खाने से क्या मतलब, राइट। तो क्या होता है कि ये एब्जॉर्ब नहीं होता हमारी बॉडी में, तो कैल्शियम और फास्फोरस के एब्जॉर्प्शन के लिए हमारा विटामिन डी बहुत जरूरी होता है। ठीक, अब it affects the maturation of the collagen, increase the tubular reabsorption of the phosphate, permit the normal growth of the vitamin D. कई ऐसे बॉडी के वाइटल फंक्शन है जिनको इंटरफेयर करता है। सोर्स की बात करें, sunlight is the best source. दूसरा वेजिटेबल्स बहुत सारी हैं, ऑयली फिश होती है, एग यॉक है और सनलाइट, ये बेस्ट सोर्स बोलते हैं। अगर इसकी टॉक्सिसिटी हो गई, high calcium and phosphorus lead the confusion. अगर हाई मींस सबसे ज्यादा ज्यादा हो गया अगर कैल्शियम और फास्फोरस तो कंफ्यूजन होना शुरू हो जाता है। ठीक, क्यों? क्योंकि याद करो, हाँ अच्छा आप लोग फर्स्ट ईयर में हो तो अभी फार्माकोलॉजी पढ़ी नहीं। कैल्शियम क्या है? हाई वोल्टेज, हमारे जो न्यूरॉन्स होते हैं, न्यूरॉन्स की जो न्यूरोट्रांसमीटर, उसमें केमिकल्स होते हैं जिसके थ्रू मैसेज आता जाता है, है ना। नर्वस सिस्टम में पढ़ोगे आप लोग कि किस तरह से इंपल्स कंडक्शन होता है। ठीक, तो nervous system by Avrendra Singh निकालना छह सात पार्ट में बहुत अच्छे से क्लियरली समझ में आ जाएगा। तो हमारी बॉडी में जैसे हमको यहाँ पे पिन चुभी तो ये मैसेज न्यूरॉन के थ्रू किस तरह ब्रेन में गया और फिर मोटर नर्व्स किस तरह से मैसेज लेके आई, ये जो प्रोपोगेशन है मैसेज का वो कौन लेके गया और कौन मैसेज लेके आया, ये सारा टॉपिक नर्वस सिस्टम में आपके क्लियर हो जाएगा एच ए पी में, राइट। ओके, तो कहने वाला कंफ्यूजन होता है, किडनी डैमेज हो सकती है, कैल्शियम डिपॉजिट्स जिसको बोलते हैं पथरी, है ना, स्टोन बोलते हैं ना, पथरी हो जाती है किडनी, किड, भाई जाहिर सी बात किडनी के रास्ते से किडनी स्टोन खूब होता है, क्यों? क्योंकि किडनी के रास्ते से एक्सक्रीशन होता है। जब एक्सक्रीशन होता है तो एक्सक्रीशन नहीं ज्यादा हो पाता, ज्यादा अमाउंट में हो जाता है तो किडनी डिपोजिशन चालू हो जाता है, जिससे स्टोन की प्रॉब्लम आ जाती है, राइट। Vitamin E की बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको बोलते हैं टोकोफेरॉल। Vitamin E को टोकोफेरॉल बोलते हैं। अब अगर Vitamin E की कमी है तो इंसान का जन्म जिस चीज के लिए इस पृथ्वी पे होता है वही काम वो नहीं कर पाता है। किसी भी इंसान का जन्म अगर देखा जाए बेसिकली तो क्या भाई भगवान ने जन्म क्यों दिया, आदमी और औरत क्यों बनाए, लड़का और लड़की क्यों बनाए? ताकि वो अपनी जन भाई शादी जब हो उसके बाद अपनी जनरेशन को आगे बढ़ाएं। अगर बॉडी में Vitamin E की कमी हो गई, ये चाहे मेल हो चाहे फीमेल, उनके अंदर फर्टिलिटी पावर नहीं रह जाती। मींस अगर आदमी में कमी हो गई तो उसके स्पर्म एक्टिव नहीं होंगे, उनमें इतनी पावर नहीं होगी कि फीमेल्स के ओवम को फर्टिलाइज कर दे। अगर फीमेल्स की बात करें उनमें कमी हो गई तो उनके ओवम सही तरीके से नहीं बनेंगे, फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, मींस वो बच्चा नहीं पैदा कर सकते। अगर इसीलिए मैंने कहा बहुत इंपॉर्टेंट है। It is the name of the group closely related to natural occurring compound, इसको क्या बोलते हैं? टोकोफेरॉल। तो ये नाम जरूर याद रखना कि vitamin D को भाई कैल्सीफेरॉल या कोलेकैल्सीफेरॉल, vitamin A को क्या बोलते हैं? रेटिनॉल बोलते हैं, vitamin E को क्या बोलते हैं? टोकोफेरॉल बोलते हैं। तो नाम जरूर याद रखना। तो tocopherol is biologically most potent, most potent क्यों? क्योंकि भाई अगर इंसान बच्चे नहीं पैदा कर पाएगा तो मतलब क्या उसके जीने का, मतलब बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है ना। Food rich in poly unsaturated fatty acid also rich in vitamin E, ठीक है। अब vitamin E का सबसे अच्छा सोर्स की बात की जाए तो कोई भी अंकुरित अनाज, स्प्राउटेड फूड, ठीक, खड़ा फूड या अंकुरित अनाज, और बॉडी में ये खुद सेल्फ मैन्युफैक्चर्ड होता है। अब सोचो ये ऐसा Vitamin है कि इसकी मैन्युफैक्चरिंग बॉडी के अंदर खुद ही हो जाती है, इसको केवल रॉ मटेरियल चाहिए, बॉडी खुद बना लेती। सोचो ऊपर वाले का चमत्कार, ऊपर वाले का साइंस, क्योंकि बॉडी में इसकी जरूरत खूब होती है। भाई ऊपर वाले को भी पता है कि भाई अगर इंसान बनाए हैं तो वो आगे की जनरेशन बढ़ाए, है ना। जबकि भारत में अगर बात की जाए, अपने इंडिया के अंदर vitamin E की कमी नहीं है, हर दिन पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, खूब मात्रा में बढ़ रही है, है ना, उसको कंट्रोल करने की जरूरत है। तो अपने यहाँ के एटमॉस्फेयर में, अपने यहाँ के फूड में भरपूर मात्रा में vitamin E है, एक्सेप्शन हर जगह है, right. Okay, food rich, there is no clear indication dietary deficiency ten M G. अच्छा, इसकी डेली रिक्वायरमेंट कितनी? Ten M G for an adult. Adult को रोज दस एम जी लगभग इसकी रिक्वायरमेंट होती है। आलमंड में पीनट, पीनट बटर, पंपकिन और बैक्टीरिया, ह्यूमन के हमारे इंटेस्टाइन के अंदर बैक्टीरिया इसको मैन्युफैक्चर खुद करता है, मींस इसका निर्माण खुद करता है vitamin E का। ओके, हाँ, vitamine k की बात करें, vitamine k, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। काहे के लिए अगर vitamin A की कमी हो गई तो खून बहता रहेगा और क्लॉट नहीं होगा। क्लॉटिंग के लिए vitamin A बहुत जरूरी है। ठीक, it occurs in two form, K one और के टू। Vitamin k हमें के वन के टू नहीं, हम vitamin k पे फोकस करेंगे। ठीक है, K available in K synthesize by the intestinal bacteria, हमारी बॉडी में सेल्फ मैन्युफैक्चर्ड होता है। क्यों? क्योंकि जो चीज बहुत जरूरी है भगवान ने उसको पहले ही बॉडी में बनवा दिया कि भाई तुम बना सकते हो इसको। Long term administration of antibiotic doses for more than a week may cause deficiency of vitamin K two due to suppression of the intestinal microbial flora. अब कई बार केसेस में क्या होता है, एंटीबायोटिक खूब लेने लगो तो हमारी इंटेस्टाइन के अंदर जो माइक्रोब्स होते हैं उनकी जो कॉलोनी है वो कम होने लगती है। जब कम होने लगेगी तो vitamin k का प्रोडक्शन कम हो जाएगा, जब प्रोडक्शन कम हो जाएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी। Vitamin K also known to the stimulate production and release the certain coagulation factor. Vitamin K coagulation factor के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ठीक, सोर्स की बात की जाए, pork, cereal, legumes, green vegetable, meat, fruit, milk. Toxicity, अगर ज्यादा टॉक्सिसिटी हो गई, बहुत ज्यादा vitamin k हो गया तो आर बी सी का डिस्ट्रक्शन स्टार्ट हो जाएगा, ब्रेन डैमेज हो जाएगा इन्फेंट्स का। अगर फीमेल्स में vitamin k की टॉक्सिसिटी जरूरत से ज्यादा हो गई तो जरूरत से ज्यादा भी नुकसानदायक और जरूरत से कम भी नुकसानदायक है। जरूरत से ज्यादा कम हो गया तो खून पतला होता जाएगा, खून बह जाएगा, है ना। मीन्स अगर बहने लगेगा तो रुकने वाला नहीं है। तो कुल मिला के इसका मीन्स ना ज्यादा होना चाहिए और ना ये कम मात्रा में होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। अब एडक हो गया। अब बात करते हैं वाटर सॉल्युबल Vitamin. इनको स्टोरेज नहीं, इनका स्टोरेज नहीं होता, इनको हमें रोज अपनी डाइट में लेना ही लेना होता है। ठीक है, और इनका एक्सक्रीशन हमारी बॉडी में यूरिन के थ्रू होता है। Vitamin बी वन की बात करें जिसका नाम क्या है, थियामिन। ये सब नाम याद रखना, एम सी क्यू में खूब पूछे जाते हैं। इसकी इवन टेबल बना लेना, एक तरफ Vitamin लिखना, एक तरफ उनके अपना केमिकल नेम लिख लेना। Water soluble vitamin essential for utilization of the carbohydrate, है ना, कार्बोहाइड्रेट के डाइजेशन के लिए बहुत जरूरी होता है। कहां मिलता है? मैंने कहा ना फुंक नाम के साइंटिस्ट नाइनटीन वन टू यानी नाइनटीन ट्वेल्व, नाइनटीन ट्वेल्व में वन नाइन वन टू में फुंक नामक साइंटिस्ट, फुंक और हाफकिंस ने बेसिकली Vitamin टर्म का इस्तेमाल किया था। और Vitamin टर्म का इस्तेमाल कहां से किया था किया था वो जो चावल है उसकी आउटर लेयर पे कुछ काम कर रहे थे, रिसर्च वर्क कर रहे थे, वहीं से उनको vitamin B मिला था। ठीक, deficiency of vitamin cause the accumulation of the pyruvic acid, lactic acid in tissue body fluid, readily lost lost from rice during the process of milling. Process of milling मतलब जब राइस की पॉलिशिंग की जाती है तो उसमें जो vitamin बी वन होता है, थियामिन होता है, वो लॉस्ट हो जाता है, वो बॉडी से मींस बॉडी में आ नहीं पाता है ना। तो जिसकी वजह से क्या होता है कि स्किन से रिलेटेड बहुत सारी डिजीजेस हो जाती है। The disease caused by deficiency beri beri, major symptoms of the peripheral neuritis means beri beri मतलब स्किन का डिकलरेशन, झाई आना, फोड़े फुंसी आना, ये सब क्या है, स्किन का स्किन रिलेटेड डिजीज है। थियामिन की जरूरत तीस एम जी, थर्टी एम जी एक एडल्ट को दिन भर में कंज्यूम करना रहता है। सोर्स की बात करें अगर, मिल्क या milk product, green vegetable, meat, liver, fish, या फिर बात करें चावल का जो माड़ होता है। अब माड़ को क्या बोलते हैं अंग्रेजी में यार ये तो नहीं पता, लेकिन समझाने के लिए बताऊं, पहले गांव में क्या है, <clears throat> cooker में तो कुकर वगैरह तब था नहीं, चूल्हे पे खाना बनता था और उसमें बड़ा सा पतीला टाइप का चढ़ा दिया जाता था, उसमें चावल डाल दिया और पानी डाल दिया, है ना। जब वो बॉयल होता था तो उसका जो सफेद सफेद ऊपर का जो एक्सट्रैक्ट निकलता था उसको क्या बोलते थे, माड़। बहुत सारे लोग उस माड़ को चावल के साथ नमक मिला के खा जाया करते थे। जब किसी को स्किन रिलेटेड डिजीज होती थी तो गांव में जो बुजुर्ग लोग होते थे वो बोलते थे कि चावल का माड़ खिलाओ इसको, चावल का माड़ में थोड़ा सा नमक मिला के पी जाओ, है ना, तो ये बेरी बेरी या स्किन रोग ठीक हो जाते हैं। बात समझे? तो आजकल ये सब खूब क्यों, क्योंकि जगह जगह आप देखो चमकदार चीज खाने की आदत हो गई, और कहते हैं ना हर चमकती हुई चीज सोना नहीं होती, है ना। क्योंकि क्या है कि अगर खेत से निकला हुआ चावल आपको दिखा दिया, कहोगे अरे यार कितना गंदा, इसको कैसे खाते हैं, और वही चावल जब उसका सारा मसाला निकाल के बढ़िया पॉलिश कर दिया जाता है, उसको बड़े चाव से खा लेते हैं लोग, है ना। तो प्रॉब्लम है। विटामिन बी टू को केमिकल नेम है राइबोफ्लेविन। ये सारे नाम जरूर याद रखना। राइबोफ्लेविन है ना, राइबोफ्लेविन में क्या होता है, it is important role in cellular oxidation. Cellular oxidation में मींस एनर्जी बनाने में बड़ी बड़े हेल्पफुल होते हैं। अब जिनमें विटामिन बी टू की कमी होती है उनकी जो त्वचा तुम देखते होगे ठंडी हल्की सी, होंठ फटने लगते हैं। कुछ लोगों के पैरों में पैर की जो एड़ियां होती इतनी ज्यादा फट जाती हैं, उनसे खून तक निकल आता है। तो स्किन का फटना, है ना, त्वचा का फटना किसकी वजह से, विटामिन बी टू यानी राइबोफ्लेविन की वजह से। Deficiency cause inflammation of oral mucosa में प्रॉब्लम हो जाती है। It further cause impaired the neuromotor function, neuromotor function में भी, है ना। Increase the susceptibility of cataract, cataract होने के चांस ज्यादा हो जाते हैं। सोर्स की बात करें तो cereals, milk, meat, some vegetables, ये सब क्या सोर्स है विटामिन बी टू के। हमने कहा ना विटामिन बहुत कम मात्रा में इस्तेमाल होते हैं, लेकिन बॉडी में बहुत ज्यादा जरूरी फंक्शन उनके थ्रू कोऑर्डिनेट होते हैं। विटामिन बी बी थ्री की बात करें जिसको बोलते हैं niacin, also known as nicotinic acid या निकोटिनामाइड, ठीक, निकोटिनिक एसिड या निकोटिनामाइड। अब इसकी डिफिशियंसी से pellagra रोग हो, हो, रोग हो जाता है।
जिसको बोलते हैं असमय बालों का सफेद होना, जैसे होता ना आजकल बच्चे दस बारह साल के बच्चे देखो उनके भी सब बाल सफेद हो जाते हैं, या खिचड़िया बाल हो जाते हैं, आधे काले आधे सफेद। तो किसकी वजह से? विटामिन बी थ्री की कमी की वजह से होता है, है ना। It is essential for metabolism of carbohydrate, fat, protein. Carbohydrate fat metabolism के लिए तो सभी इंपॉर्टेंट है, है ना, बेसिक फंक्शन है। It is also essential normal functioning of the skin. Skin की नॉर्मल फंक्शनिंग के लिए इंटेस्टाइन, नर्वस सिस्टम, और इसका जो प्रिकर्सर होता है ट्रिप्टोफान बी, यानी विटामिन बी थ्री के बनने का जो प्रिकर्सर होता है, सोर्स होता है, that is tryptophan ना, ठीक, ट्रिप्टोफैन प्रिकर्सर है, इससे बी थ्री बनता है। डिफिशियंसी रिजल्ट pellagra, मींस एक तरह से बाल सफेद होना या चर्म रोग होना, ये सब इसको क्या pellagra बोलते हैं ना। कैरेक्टराइज the diarrhoea, dermatitis, चर्म रोग जो हमने बताया, एंड डिमेंशिया, है ना। तो ये प्रॉब्लम हो जाती है किसकी वजह से? विटामिन बी थ्री की कमी से। pellagra प्रिवेंटेबल डिजीज, ये सब क्या है? अगर डाइट में अच्छी चीजें जहां से विटामिन बी थ्री मिलती है, नियासिन मिलता है, उन चीजों का अगर इस्तेमाल किया है तो ये रिवर्स हो सकता है। जो चर्म रोग हुआ है, जो डिमेंशिया हुआ है, जो डर्मेटाइटिस हुआ है, ये ठीक हो सकता है अगर रिच फूड लिया जाए तो। सोर्स क्या है? Widely available in many different foods, है ना, जैसे मीट वगैरह हो गया, इन सब में खूब मिलता है। टॉक्सिसिटी अगर ज्यादा हो गया तो हाई ब्लड शुगर हो जाता है, और हाई ब्लड शुगर हो गया लीवर डैमेज हो जाता है, गाउट की प्रॉब्लम हो जाती है। किससे? अगर विटामिन बी थ्री हमने कहा कम मात्रा में इस्तेमाल होता है, अगर ज्यादा ले लोगे तो उसी की चीज की टॉक्सिसिटी हो जाएगी। बी सिक्स की बात करें जिसको बोलते हैं पायरिडॉक्सिन, मैंने कहा ना जैसे इधर बी सिक्स लिखा, इधर क्या लिखोगे? पायरिडॉक्सिन, है ना। इस तरह से टेबल जरूर बना लेना, और टेबल बना के इधर लिखो Vitamin, इधर लिखो केमिकल नेम, इधर क्या लिखोगे, इधर लिखोगे सोर्स, और इधर लिखोगे डिफिशियंसी से डिजीज। इस तरह से टेबल बना लेना, बड़े आराम से याद हो जाएगा, ठीक। ऐसे कंफ्यूजन होगा। It exist in three form. Pyridoxine क्या है? तीन फॉर्म में, पायरिडॉक्सिन, पायरिडॉक्सल और पायरिडॉक्सामीन, ठीक। तो ये तीन फॉर्म में होता है। तो अगर बी सिक्स में पूछ लिया जाए तो, और तीनों ऑप्शन दे दिया है कौन सा है, ऑल ऑफ the above, तीन फॉर्म में ये क्या है, एग्जिस्ट करता है। एम सी क्यू के जब मैं क्वेश्चन बनाऊंगा तो ये पॉइंट जो है उसमें क्या हाईलाइट कर दूंगा। It is important role in metabolism of amino acid, fat, carbohydrate. मैंने कहा ना amino acid, fat, carbohydrate, protein के डाइजेशन में इनका इस्तेमाल खूब होता है। It's a deficiency associated peripheral neuritis. Riboflavin deficiency impairs optimal utilization of the pyridoxine. अगर किसी में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है, जिसको किसकी विटामिन सॉरी बी टू की कमी है, राइबोफ्लेविन बोले तो बी टू है ना, बी ट्वेल्व तो साइनोकोबालामिन हो गया। अगर बी टू की कमी है तो बी सिक्स का इंपेयरमेंट हो जाता है, मींस दोनों को रिलेटेड, दोनों दोनों Vitamin साथ साथ चाहिए, अदरवाइज प्रॉब्लम हो जाती है ना। इसको सही करने, जिसकी वजह से क्या होता है, isonicotinic acid hydrazide and antitubercular drug known the antagonist of the pyridoxine. अगर किसी को टीबी की प्रॉब्लम है, मींस टीबी की दवा चल रही है, तो वहां पे उसको विटामिन बी सिक्स की प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि टीबी की जो दवाएं होती हैं विटामिन बी सिक्स जिसको पायरिडॉक्सिन बोलते हैं उसके एंटागोनिस्ट हैं। तो जब विटामिन बी सिक्स काम करता है उसको वो काम नहीं करने दिया जाता, राइट। तो बी सिक्स काम नहीं अगर करेगा तो क्या प्रॉब्लम हो जाएगी, एनीमिया की प्रॉब्लम हो जाएगी, एनीमिया हो जाएगा उस पेशेंट को, राइट। सोर्स क्या है, meat, liver, legume, cereals, peanut, ये सब क्या है, बेसिक सोर्स है Vitamin. अब बात करें king of the vitamin, king of the vitamin B twelve cyanocobalamin, complex of the organometallic compound cobalt, ठीक, बहुत सारी बहुत सारी, मींस अगर बी ट्वेल्व की कमी हो गई तो सर्वाइवल मुश्किल, समझ लो कैसे। Cooperate with the folate the synthesis of D N A, synthesis of D N A, सोचो कितना इंपॉर्टेंट है, डी एन ए की सिंथेसिस नहीं होगी अगर इसकी कमी हो गई। Independently involve the synthesis of fatty acid in myelin, axons पे जो माइलिन की शीट होती है, जो फैट की, जो लिपिड की शीट होती है एक्सॉन पे, जिसको हम बोलते हैं माइलिन, उसकी सिंथेसिस नहीं होगी अगर बॉडी में विटामिन बी ट्वेल्व यानी साइनोकोबालामिन की कमी है तो। इंपॉर्टेंस सोचते जाओ, डी एन ए नहीं बनेगा, एक्सॉन पे शीट नहीं बनेगी, अगर वो शीट नहीं होगी तो होगा क्या, अगर कोई इलेक्ट्रिकल सिग्नल आता है तो उसकी वजह से शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। क्यों? ये जो शीट होती है, जो आपके घर में तार की केबल बिछी रहती, तार वायर बिछा रहता है, वायर के ऊपर जो प्लास्टिक की कवरिंग रहती है वो किस लिए रहती है, ताकि करंट बाहर ना जाए, इंसुलेशन के लिए। ठीक उसी तरह हमारे जो एक्सॉन्स हैं वो वायर का काम करते हैं और ये जो माइलिन की शीट होती है ये इंसुलेशन का काम करता है, वहां से जो उसके अंदर इलेक्ट्रिकल सिग्नल जा रहा है वो बाहर ना जाने पाए। बात समझे? डिफिशियंसी एसोसिएटेड अब मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, आर बी सी का साइज बहुत बढ़ जाएगा, नंबर ऑफ आर बी सी घटने लगेंगे, उनके अंदर ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी कम होती जाएगी, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया। ठीक, रिड्यूस्ड माइलिन फॉर्मेशन बताई रखा, leading to the neurological lesion, spinal cord and infertility. अब सबसे बड़ी समस्या अगर माइलिन शीट नहीं बनी, जब न्यूरॉन्स ही सही तरीके से काम नहीं करेंगे तो फिर कुछ नहीं हो सकता। भाई जो आपका ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, मैसेज का आदान प्रदान है, जब वही सही तरीके से नहीं पहुंचेगा तो बॉडी में फंक्शनिंग सही नहीं होगी। डाइटरी डिफिशियंसी में arise the individuals who are strictly vegetarian eat no animal product. ये प्रॉब्लम जो प्योर वेजिटेरियन है और रिच फूड नहीं खाते हैं उनको ये प्रॉब्लम खूब होती है, लेकिन जो नॉनवेज खाते हैं उनको ऐसी कोई समस्या नहीं आती है। ठीक, अब विटामिन बी फाइव की बात करें जिसको बोलते हैं pantothenic acid, vitamin B five को बोलते हैं pantothenic, important role biosynthesis of corticosteroid. Steroids की फॉर्मेशन में इसका बहुत बड़ा रोल होता है। Mostly present in cell as the coenzyme. हमने कहा सारे बहुत सारे या तो कैटालिस्ट का काम करते हैं या किसी न किसी एंजाइम के फॉर्मेशन में कोएंजाइम का काम करते हैं। Okay, it needed in for the normal development of blood cell in bone marrow. Bone marrow में ब्लड सेल्स के डेवलपमेंट में हेल्प करता है पैंटोथेनिक यानी बी फाइव। अगर डिफिशियंसी हो गई तो megaloblastic anaemia, gastrointestinal disturbance like diarrhoea हो सकता है। एंटागोनिस्ट लाइक इनके भी एंटागोनिस्ट कौन से हैं? Trimethoprim, pyrimethamine in early pregnancy में प्रोड्यूस the abortion. अगर किसी को ट्राईमेथोप्रिन टैबलेट या पायरीमेथामिन इसकी डोज दी जा रही है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी तो ये एंटागोनाइज कर देते हैं पैंटोथेनिक एसिड बी फाइव को, जिसकी वजह से मेजरली एबॉर्शन भी हो सकते हैं। न्यूली प्रेग्नेंट लेडी को एबॉर्शन के चांसेस होते हैं। कई बार होता है कि सब कुछ चोट नहीं लगी, ज्यादा चल फिर नहीं रहे हैं, नॉर्मल रह रहे, फिर भी एबॉर्शन हो गया। तो क्यों हो गया? क्योंकि ऐसी कोई दवा उसने इंटेक करी होगी किसी न किसी दवा के बीमारी के ट्रीटमेंट के लिए। ठीक, सोर्स क्या है भाई? Citrus food, juice, tomato, vegetables pantothenic acid के मेजर और रिच सोर्स हैं। फिर फोलिक एसिड की बात की जाए जिसको फोलेट बोलते हैं, विटामिन बी नाइन। मैंने कहा ना बी एंड सी, क्या बात हुई थी? बी एंड सी। हमने कहा ना फोलिक एसिड जो है बी का ही पार्ट है जिसको बी नाइन बोलते हैं। सोर्स क्या है? Kidney, liver, vegetable, meat, cereal, fruit, some dark vegetables, ये सब क्या है? ये सोर्स हैं फोलिक एसिड के। ग्रीन वेजिटेबल्स में जैसे साग सब्जी वगैरह हो गया। डाइटरी रिक्वायरमेंट लगभग दो सौ मिलीग्राम, ठीक, higher dose in some situation, दो सौ मिलीग्राम नॉर्मल एडल्ट को दिन भर में चाहिए। कुछ केसेस में कोई पेशेंट ज्यादा वीक है तो उसको थोड़ी सी हायर डोज। टॉक्सिसिटी अगर हो गई तो mask the B two deficiency, can mask B two deficiency, B two की डिफिशियंसी जो हो रही है पता नहीं चल पाएगी, वो अंदर अंदर बढ़ती चली जाएगी। May increase the risk of the seizures in some people. Seizures हो जाएगा मींस इलेक्ट्रिकल जो सिग्नल है वो बाहर शॉर्ट सर्किट होने लगेगा, ट्रिमर्स आने लगेंगे, है ना, कन्वर्जन्स होने शुरू हो जाएंगे। रिजल्ट ऑफ डिफिशियंसी क्या? मैक्रोसिटिक आर बी सी का साइज, मैक्रोसिटिक एनीमिया जिसको लार्ज आर बी सी बोलते हैं। Inflammation of the tongue, diarrhoea, in tongue की इंफॉर्मेशन मींस इंफ्लेमेशन हो जाता है, मींस टंग में क्या दाने वगैरह निकल आते हैं ना अक्सर, जिनको फोलिक एसिड या बी नाइन की कमी होती है वो क्या हो जाता है, मुंह में जबान में छाले खूब निकल आते हैं। सम ड्रग्स जैसे sulfasalazine and phenytoin can lead to the deficiency, means antagonist drug कौन सी है? अगर किसी को सल्फासेलाजिन या फेनिटोइन की दवा चल रही है तो मे बी कि उसको फोलिक एसिड या बी नाइन की डिफिशियंसी हो जाए।
बी सेवन की बात करें, इसी को बोलते हैं विटामिन एच। बी सेवन को बोलते हैं विटामिन एच, है ना। Made by the intestinal bacteria, available in many food sources. सौ से तीन सौ एम जी जो है एक एडल्ट को जरूरत होती है। इसकी टॉक्सिसिटी ज्यादा कम रिपोर्ट नहीं की गई, मींस पता नहीं चल पाया है कि भाई ज्यादा होने से क्या होगा, कम होने से क्या होगा। ओके, रिजल्ट ऑफ डिफिशियंसी, ये बहुत रेयर है कि डिफिशियंसी से muscle pain, dermatitis, hair loss की प्रॉब्लम होती है, मींस बहुत ज्यादा। अब vitamin C बड़ा इंपॉर्टेंट है, also known as ascorbic acid. अगर इसकी कमी हो गई तो दांत, गम्स से रिलेटेड प्रॉब्लम बहुत होती है। और भी इसका बड़ा मेजर रोल है, मेजर रोल का vitamin C होता है खट्टा, ठीक। अगर vitamin C की कमी हो गई बॉडी के अंदर, vitamin C की कमी हो गई तो vitamin C की मींस खट्टा है। अब एक चीज याद रखो, vitamin C की कमी से क्या हो जाएगा, डायबिटीज भी हो जाती है। क्या हो जाती है, डायबिटीज भी हो जाती है। मींस विटामिन खट्टा कम तो मीठा ज्यादा, ब्लड में खट्टा कम तो मीठा ज्यादा। अगर vitamin C बराबर मात्रा में है तो डायबिटीज को कंट्रोल रखेगा, मींस शुगर के लेवल को कंट्रोल रखेगा। अगर खट्टा ज्यादा खाया तो डायबिटीज का लेवल हमेशा कम रहता है, ठीक है। Also ascorbic acid heat sensitive होता है, इंपॉर्टेंट रोल टिश्यू ऑक्सीडेशन में, formation of collagen, iron ferrous facilitate absorption of, means iron के एब्जॉर्प्शन में vitamin C की जरूरत बहुत ज्यादा पड़ती है। दूसरा, अगर कहीं किसी को चोट लग जाती है, किसी को घाव हो जाता है, वुंड हो जाता है, तो vitamin C की अगर बॉडी में सफिशिएंट अमाउंट है तो क्या होगा, घाव जल्दी भर जाता है। vitamin C अगर है बॉडी में तो घाव जल्दी भर जाता है। अगर कमी है तो गम्स में ब्लीडिंग होने लगती है, सबक्यूटेनियस ब्लीडिंग होने लगती है, skin joints, wound healing means delayed wound healing, घाव जल्दी नहीं भरेगा अगर vitamin C हो गई। वीकनेस, पेशेंट वीक होने लगेगा, एनीमिया हो जाएगा, ठीक। तो vitamin C को बोलते हैं एस्कॉर्बिक एसिड और वेरी इंपॉर्टेंट। अब दूसरा माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की बात करें, minerals. Minerals हमारी बॉडी में देखो क्या है, वैसे कुल मिला के तेईस चौबीस minerals ऐसे हैं, minerals तो बहुत होते हैं लेकिन तेईस चौबीस हैं जो हमारी बॉडी में रिक्वायरमेंट होते हैं। इसकी भी दो तीन कैटेगरी कर दी गई है। एक कैटेगरी हो गई है जिसकी हमारी बॉडी को रिक्वायरमेंट सबसे ज्यादा होती है, एक कैटेगरी हो गई है कि जिसकी हमारी बॉडी में रिक्वायरमेंट बहुत कम होती है, एक कैटेगरी कर दी गई है जो बिल्कुल ना के बराबर, जैसे हल्का फुल्का इन्फेक्शन मींस कंटामिनेशन फैल जाए, सिर्फ इतनी जरूरत होती है, मींस ना के बराबर नेग्लिजिबल। जैसे लगभग पचास एलिमेंट, ये पचास element found in human body, लेकिन तेईस चौबीस की ही जरूरत हमको पड़ती है। There are required for the growth and repair regulation of the क्या मेजर फंक्शन, बॉडी के मेजर फंक्शन के लिए बहुत ज्यादा। दूसरी चीज, minerals कैसा है, इसमें कार्बन नहीं होता। पहला इंपॉर्टेंट चीज क्या है, ये कार्बन मींस ऑर्गेनिक नहीं है। कहो कोई कहे कि minerals ऑर्गेनिक होते हैं तो स्टेटमेंट गलत। minerals कैसे हैं, इनऑर्गेनिक। ठीक, इनऑर्गेनिक मतलब इसमें कार्बन की मात्रा नहीं होती। करेक्ट, पहली चीज इंपॉर्टेंट समझ लो। अब इनऑर्गेनिक होता है, ठीक। अब divided in three major groups. एक क्या है मेजर, वैसे दो ही सब जगह मिलेंगे। मेजर एलिमेंट्स वो होते हैं जो हमारी बॉडी में सबसे ज्यादा जरूरत होती है, जैसे कैल्शियम, फास्फोरस। बोन के फॉर्मेशन में कैल्शियम फास्फोरस का योगदान है। sodium पोटेशियम की बात की जाए, ब्रेन में मैसेज जैसे न्यूरोमस्कुलर जंक्शन मींस किसी को माइस्थेनिया ग्रेविस हो जाए, माइस्थेनिया ग्रेविस मींस बॉडी क्या है, रिस्पॉन्ड अच्छे से नहीं करती। न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकिंग एजेंट मींस लोग वीक हो जाते, जो रिलैक्स पड़े रहते हैं, जो जानवर को मारने के लिए भी खूब इस्तेमाल किया जाता है, मार दिए तो जानवर भाग नहीं पा रहा है, मींस मसल का कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो पाता, वो रिलैक्स कंडीशन में पड़े रहते हैं। तो sodium की जरूरत बहुत पड़ती है, पोटेशियम की जरूरत, प्रोटीन में बहुत सारे प्रोटीन्स हैं, बहुत सारे एमिनो एसिड जिसकी सिंथेसिस के लिए पोटेशियम की जरूरत पड़ती है, मैग्नीशियम, सल्फर, क्लोराइड, ये सब बॉडी में सबसे ज्यादा मात्रा में इस्तेमाल किए जाते हैं। ट्रेस एलिमेंट की बात की जिनका बॉडी में बहुत कम योगदान, मींस बहुत कम मात्रा में, जैसे आयरन हो गया, आयोडीन हो गया। आप सोच के देखो, आयोडीन नमक में खाते हो, कितना नमक खा लेते हो शरीर में, और उस चुटकी भर नमक से भाई दो डेढ़ चम्मच डाल दिया खाने में, पूरे घर ने खा लिया, तो आपके हिस्से में कितना नमक आया, और उसमें उतना आयोडीन है जो आपके लिए सफिशिएंट है, मीन्स बहुत कम मात्रा में। ठीक वैसे ही आयरन की बात करें, वैसे ही हम किसकी बात करें, zinc की बात करें। अगर zinc बॉडी में कम हो गया तो इंसुलिन का फॉर्मेशन नहीं होगा, इंसुलिन का फॉर्मेशन नहीं होगा तो ग्लूकोज से ग्लाइकोजन में कन्वर्ट नहीं होगा, ठीक। फिर क्या होगा, ग्लूकोज का लेवल ब्लड में बढ़ जाएगा और डायबिटीज हो जाएगी, ठीक है। कोबाल्ट हो गया, साइनोकोबालामिन, कोबाल्ट रहता है उसमें ना, विटामिन बी ट्वेल्व, उसकी डिफिशियंसी हो जाएगी। सेलेनियम, क्रोमियम, ये सब क्या है, ट्रेस एलिमेंट कम मात्रा में। कुछ है ट्रेस कंटामिनेंट्स, ये सिर्फ बहुत कम ना के बराबर, जैसे लेड हो गया, लेड हो गया, मरकरी हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, ना के बराबर, कोई जरूरत नहीं है ना। Only few minerals are related to notable clinical situation presented below. कौन से? कैल्शियम, हमने बताया कैल्शियम में वन पॉइंट फाइव से दो percent body weight, body weight का वन पॉइंट फाइव से लेकर दो परसेंट बॉडी वेट कैल्शियम का होता है, लेकिन हमारी बोन्स में अट्ठानवे परसेंट होता है। कितना? अट्ठानवे परसेंट होता है। Blood contains concentration ten M G per decilitre. Blood में जो कैल्शियम की मात्रा है टेन एम जी पर डेसीलीटर, ठीक। Calcium concentration in skeleton equilibrium with the blood. बीस ब्लड के साथ जो है इक्विलिब्रियम में रहता है, मतलब कि ब्लड में अगर कैल्शियम की मात्रा कम है तो बोन से निकल के ब्लड में आ जाता है, और अगर ब्लड में कैल्शियम की मात्रा ज्यादा है तो उससे निकल के, अगर बोन में कम है तो उससे डिपोजिशन बोन में हो जाता है। दोनों में सफिशिएंट है, ब्लड में ज्यादा है और बोन को चाहिए नहीं तो फिर वो एक्सक्रीट हो जाता है, ठीक, या डिपोजिशन होने लगता है। जिसके लिए जो रेगुलेटरी हमारे जो कैल्शियम के लिए दो हार्मोन रेगुलेटेड होते हैं, जिसको एक को बोलते हैं पैराथार्मोन और एक को बोलते हैं कैल्सीटोनिन। अगर बोन्स किसी की कमजोर हो रही हैं, बोन अगर कम है, बोन में कैल्शियम की मात्रा कम है तो कैल्सीटोनिन का सिक्रीशन होता है। कैल्सीटोनिन का जब सिक्रीशन होगा तो बोन में कैल्शियम का डिपोजिशन होता है। अगर बोन में कैल्शियम ज्यादा है तो पैराथार्मोन का सिक्रीशन होता है। पैराथार्मोन क्या करेगा, बोन से कैल्शियम निकाल के ब्लड में डाल देगा, राइट। कैल्शियम कॉन्सेंट्रेशन स्केलेटन में इक्विलिब्रियम में होता है ब्लड के साथ। Equilibrium is maintained interaction vitamin D, parathormone hormone, vitamin D, parathormone और कैल्सिटोनिन, ये तीन रेगुलेट करते हैं किसको, कैल्शियम के लेवल को, ठीक। Ionized calcium involve the function like formation of bone, teeth, coagulation. Calcium के बिना कोगुलेशन, ब्लड का कोगुलेशन नहीं हो सकता, राइट। मसल का कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो सकता, कार्डियक का एक्शन नहीं हो सकता, मिल्क प्रोडक्शन नहीं हो सकता। सोचो कैल्शियम में कितना कितनी कितना मेजर है। नो क्लियर कट डिजीज, कोई क्लियर कट डिजीज नहीं है, और अगर कमी हो गई तो रिकेट्स हो सकता है, ठीक। मींस हड्डियां बहुत कमजोर, पेशेंट क्या है बहुत कमजोर कमजोर से रहेगा, ताकत नहीं रह जाएगी, बहुत वीकनेस हो जाएगी। आयरन की बात करें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आयरन, क्योंकि अगर आयरन की मात्रा कम हो गई तो खून नहीं बनेगा, खून नहीं बनेगा अगर आयरन की मात्रा कम हो गई। बॉडी को तीन से चार ग्राम आयरन की जरूरत पड़ती है out of sixty seventy present in the blood. तीन से चार ग्राम जो आप दिन भर में आयरन कंज्यूम करते हो उसका लगभग साठ से सत्तर परसेंट कहां रहता है, ब्लड में रहता है। हीम प्लस ग्लोबिन, भाई हीमोग्लोबिन हमारी बॉडी में क्या है भाई, खून में जो रहता है जिसमें ही ग्लोबुलिन प्रोटीन रहता है, हीम क्या है वो आयरन रहता है। तो बहुत मेजर कंस्टिट्यूएंट होता है ब्लड का कौन, iron. It is necessary for formation of haemoglobin, brain development, regulation of the body, ठीक। तो आयरन बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। ओके, की, की, की देखो क्या है, अगर आयरन कम हो गया, अगर आयरन की डिफिशियंसी हो गई तो क्या होगा, हीमोग्लोबिन कम हो जाएगा, हीमोग्लोबिन कम हो जाएगा तो आर बी सी कम हो जाएगी, ठीक। फिर क्या होगा, अल्टीमेटली ब्लड का वॉल्यूम कम हो जाएगा, ब्लड कम हो जाएगा, ठीक, एनीमिया हो जाती है, इसी को बोलते हैं क्या, anaemia. Deficiency of iron diminish the T cells and production antibiotic, antibiotic का प्रोडक्शन और टी सेल्स का नंबर्स कम हो जाता है। टी सेल्स कौन सा, हमारी किलर टी सेल्स, जो हमारी बीमारी के जो ये कह सकते हो कि तोप है हमारी बॉडी के अंदर, मींस गन बोल सकते हो, बंदूक बोल सकते हो, पिस्टल बोल सकते हो, है ना, ए के छप्पन बोल सकते हो। मतलब कि अगर कहीं कोई भी माइक्रोब्स दिखा, कोई भी फॉरेन पार्टिकल दिखा, तो हमारी किलर टी सेल्स क्या करती है, उसको उड़ा देती हैं। इंपॉर्टेंट फंक्शन आयरन ऑक्सीजन। अब भाई अब दूसरा क्या है, हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन अगर कम हो गया, आयरन कम है तो हीमोग्लोबिन कम कम हो गया तो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी कम हो जाएगी। जब ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी कम हो जाएगी, ब्लड कम हो जाएगा, तो क्या होगा, इंसान क्या है, चलते चलते थक जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई सेल्स को मेटाबॉलिज्म के लिए सफिशिएंट अमाउंट में ना तो ब्लड मिल पा रहा है, ना तो ऑक्सीजन मिल पा रही है, तो अल्टीमेटली क्या पेशेंट बहुत वीक हो जाएगा और चलना भी मुश्किल हो जाएगा। Deficiency cause anaemia, measurement of haemoglobin concentration और the serum iron concentration indicator of anaemia. Means anaemia check करना तो हीमोग्लोबिन का कंसंट्रेशन कितना है और सीरम में आयरन का लेवल क्या है, उससे पता कर सकते हैं कि भाई आयरन का लेवल मींस बॉडी में कितना है। आयोडीन की बात करें, बहुत कम मात्रा में होता है हमारी बॉडी में, बहुत कम जरूरत पड़ती है। कब अगर डिफिशियंसी हो गई तो ग्वाइटर हो सकता है, घेंगा रोग जिसको बोलते हैं। Essential nutrients it is required for the synthesis of thyroid hormone, है ना। थायराइड हार्मोन दो तरह के होते हैं, ट्राई आयोडोथायरोनिन और टेट्राआयोडो। टेट्राआयोडो में तीन मॉलिक्यूल आयोडीन के होते हैं, टेट्रा आयोडोथायरोनिन, ठीक, और ट्राई आयोडो में तीन मॉलिक्यूल आयोडीन के होते हैं। ये क्वेश्चन एम सी क्यू में खूब पूछे जाते हैं। Adult human body contains fifty M G iodine, fifty M G iodine एक को जरूरत पड़ती है blood level of iodine about, जिसमें से ब्लड में जो आयोडीन का लेवल होता है आठ से बारह माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर मेंटेन रहता है, ठीक। ये डोज याद रखना है, डोज जो है एम सी क्यू में पूछ लेते हैं। डिफिशियंसी ऑफ आयोडीन डिसऑर्डर क्या है, अगर आयोडीन कम हो गया तो थायराइड हार्मोन कम बनेगा, जिससे क्या हाइपोथायरॉयडिज्म हो सकता है, घेंघा रोग हो सकता है, ठीक। जिसकी वजह से क्या क्या होगा, फिजिकल डेवलपमेंट कम हो जाएगा, मेंटल डेवलपमेंट कम हो जाएगा, रेट ऑफ एबॉर्शन, फीमेल्स में एबॉर्शन का रेट बहुत ज्यादा हो जाएगा, क्रेटिनिज्म हो जाएगा, बौने लोग होने लगेंगे, बढ़ेंगे नहीं, ठीक। सफिशिएंट अवेलेबिलिटी आयोडाइज सॉल्ट, अब जिन एरिया में आयोडाइड आयोडीन की कमी है, पानी में हो, है ना, नमक में हो, या जो वेजिटेबल्स हैं, जियोग्राफिकल एरिया पे खूब डिपेंड करता है। ऐसे लोगों के ट्रीटमेंट के लिए आयोडाइज्ड सॉल्ट, भाई तभी जब घेंगा खूब होने लगा था तो आयोडाइज्ड सॉल्ट गवर्नमेंट की तरफ से चलवाया गया था, ठीक। ये क्या है, इफेक्ट कंट्रोल कर लेता है आयोडीन की डिफिशियंसी को या उससे रिलेटेड इफेक्ट को। फ्लोरीन की बात की जाए, रिलेटेड टू टीथ, अगर फ्लोरिनेटेड वाटर ज्यादा है, क्या डेंटल कैरीज के लिए क्या है, mineralisation of the bone formation dental enamel, इससे क्या डेंटल का इनेमल जो है का फॉर्मेशन होता है। अगर कमी हो जाए तो कैविटी हो जाती है, और फ्लोरीन पानी में ज्यादा हो जाए तो डिपोजिशन हो जाएगा, फ्लोरोसिस हो जाएगी, ठीक। Intake of fluorine associated dental caries, अगर कम मात्रा में फ्लोरीन लिया गया तो दांतों में कैविटी हो जाएगी।
Controversy prolong ingestion of fluorine, अगर पानी में फ्लोरीन की फ्लोरिनेटेड वाटर है ज्यादा हो गया तो क्या डेंटल और स्केलेटल फ्लोरोसिस हो जाती है, मींस वहां पे डिपोजिशन हो जाता है, टीथ के ऊपर भी फ्लोरीन का डिपोजिशन हो जाता है ना, एक अलग टाइप का डिपोजिशन होता है, वो दिखने लगता है, बहुत गंदा सा लगता है कुछ लोगों में। Some area containing high amount of fluoride, कुछ एरिया में अमाउंट की मात्रा बहुत ज्यादा होती है किसके, फ्लोरीन की, वहां पे सब प्रॉब्लम होती है। अगले Mineral की बात करें zinc. zinc बहुत सारे ऐसे एंजाइम हमारी बॉडी में हैं जिनके फॉर्मेशन में हेल्प करता है। Required the synthesis of insulin जो कि मेजर है। इंसुलिन का फॉर्मेशन, बेसिकली इंसुलिन का इस्तेमाल क्यों किया जाता है, जब हम ग्लूकोज लेते हैं, जब हम कार्बोहाइड्रेट लेते हैं तो डिसोसिएट होकर फाइनली डाइजेस्ट होकर ग्लूकोज बनता है। अब ग्लूकोज का जितना यूटिलाइजेशन हो गया बॉडी में वो ठीक, जितना ब्लड में बचा हुआ एक्स्ट्रा है, इंसुलिन की मात्रा, इंसुलिन की मदद से वो किसमें, ग्लाइकोजन में कन्वर्ट होकर हमारी बॉडी में स्टोर हो जाता है। फिर कभी जब इमरजेंसी सिचुएशन आती है तो वही ग्लाइकोजन फिर से ग्लूकोज बन के हमारी बॉडी को सरप्लस एनर्जी देता है। अगर कमी हो गई zinc की तो जाहिर सी बात है इंपेयरमेंट ऑफ सेक्सुअल फंक्शन, ठीक, multiple infection disorder of the taste and skin, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो zinc की कमी से हो जाती हैं। कॉपर की बात करें, प्रेजेंट होता है एंजाइम में, facilitate absorption of iron, iron का एब्जॉर्प्शन, कॉपर की अगर कमी है तो आयरन का एब्जॉर्प्शन सही तरीके से नहीं होता। It play important role in incorporation of iron, iron के इनकॉर्पोरेशन बॉडी में एब्जॉर्प्शन के लिए कॉपर की जरूरत होती है, ठीक। Addition to above mention mineral traces are followed, कुछ ऐसे हैं minerals हैं जो ट्रेस में बहुत कम मात्रा में चाहिए, chromium, selenium, cobalt, molybdenum, manganese और nickel. These trace minerals are necessary by, अब ये जो minerals होते हैं बहुत कम मात्रा में हैं और लेकिन बॉडी की फंक्शनिंग के लिए ये minerals भी जरूरी होते हैं, ठीक। अब इन मिनरलाइजेशन प्रोग्राम बहुत सारे गवर्नमेंट की तरफ से चलाए गए हैं, जैसे vitamin A prophylaxis programme, जहां पे लोगों को nightblindness वगैरह की प्रॉब्लम होती है तो या इनएडिक्वेट मात्रा में सफिशिएंट अमाउंट में vitamin A नहीं मिलता तो गवर्नमेंट की तरफ से प्रोग्राम चलाया गया प्रोफाइलैक्सिस प्रोग्राम, जिसमें क्या होता है one of the component of the national programme for controlling का है लिए ब्लाइंडनेस के लिए, ब्लाइंडनेस कंट्रोल की जाए किसको, स्पेशली उन मदर्स को vitamin A की दी जाए जो प्रेग्नेंट है या उन छोटे बच्चों को जिनको ये ब्लाइंडनेस हो गई है, ठीक, between the age of one से लेकर तीन साल के बच्चों को ओरली एडमिनिस्टर कराया जाता है वो। और का कैसे होगा इसका पैटर्न, छह महीने में एक बार इसको vitamin A कंटेनिंग कितना लगभग दो लाख इंटरनेशनल यूनिट, I U मतलब होता है इंटरनेशनल यूनिट, ठीक, प्रोवाइड कराया था। अब न्यूट्रिशनल एनीमिया से रिलेटेड कुछ प्रोग्राम चलाए गए हैं, इसमें डिस्ट्रीब्यूशन क्या क्या आता है, आयरन और विटामिन बी ट्वेल्व और फोलिक एसिड की टैबलेट बंटवाई जाती हैं प्रेग्नेंट लेडीज को और छोटे बच्चों को दी जाती हैं। ठीक, control of iodine deficiency disorders, ऐसी जगहों पे जहां पे आयोडीन की मात्रा कम होती है तो वहां पे iodised salt, national goitre control programme चलाया गया था कुछ समय पहले। अगर बीस पच्चीस साल पहले की बात करो तो घेंघा रोग बड़ा कॉमन होता था, गांव वगैरह में खूब मिल जाता था, जो कुपोषण का शिकार होते थे, लेकिन अब ना के बराबर दिखाई नहीं देता, पता नहीं चलेगा, कहीं मिले नहीं होगा, आप अपने सराउंडिंग में देखो किसी को नहीं होता है ना। ग्वाइटर कंट्रोल प्रोग्राम चलाए गए थे। स्पेशल न्यूट्रिशन प्रोग्राम बहुत सारे चलाए गए जिसमें बे, जिसका बेनिफिट छह साल तक की उम्र के बच्चों को, है ना, जैसे आंगनबाड़ी प्रेग्नेंट वुमेन्स को, नर्सिंग मदर्स को, मीन्स आंगनबाड़ी के प्रोग्राम्स वगैरह चलाए गए। घर घर में दलिया बंटवाई जाती थी, है ना, चने बंटवाए जाते, कुछ ड्राई फ्रूट्स बंटवाए जाते, मूंग की दाल बंटवाई जाती। तो ये गवर्नमेंट की तरफ से न्यूट्रिशन प्रोग्राम चलाए गए, स्पेशली कहाँ पे, स्लम्स एरिया में, ट्राइबल्स में या बैकवर्ड रूरल एरिया में जो बहुत ही ज्यादा पिछड़े हुए हैं। बलवाड़ी न्यूट्रिशन प्रोग्राम छोटे बच्चों के लिए, जिसका एक मेन टारगेट था, बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान रखना, तीन सौ प्रोवाइड तीन, मतलब इसको जो प्रोवाइड तीन से छह, एक याद रखो, तीन से छह साल के ग्रुप में रूरल एरिया मतलब गांव में तीन सौ किलो कैलोरी एनर्जी देना है और दस ग्राम प्रोटीन, किसको, per child, implemented by Balwadis. Data कौन सा याद रखना है, तीन सौ किलो कैलोरी और दस ग्राम प्रोटीन। एम सी क्यू में तुमसे यही पूछा जाएगा बलवाड़ी का डेटा क्या रहता था, ठीक, कितनी कैलोरी, तीन सौ किलो कैलोरी और दस ग्राम। ये ध्यान रहे, कई बुक्स में ये डेटा मिसमैच मिलेगा, बट ऑथेंटिकेटेड डेटा यही है, इसलिए मैंने खास इसको बुलेट पॉइंट्स में मतलब प्रेशर देके बताया कि ये चीज याद रखना। इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोग्राम जिसको आई सी डी एस बोलते हैं, है ना, इन इसमें क्या supplementary nutrition, vitamin A prophylaxis, iron, calcium distribution, beneficiaries are इनमें मींस प्रेग्नेंट लेडी, ऐसे फीडिंग मदर्स और जो नर्सरी क्लास के बच्चे होते हैं उनके लिए ये प्रोग्राम डेवलप किया गया, जिसमें vitamin A भी प्रोवाइड कराया जाता था, फोलिक एसिड भी प्रोवाइड कराया जाता था और न्यूट्रिशन की चीजें भी प्रोवाइड डिस्ट्रीब्यूट कराई जाती थी। मिड डे मील प्रोग्राम नाम सुनी रखा है, आजकल प्राइमरी स्कूलों में मिड डे मील की व्यवस्था कराई गई है जिससे बच्चे कुपोषण से बच जाएं, उनको सफिशिएंट अमाउंट में बैलेंस डाइट मिले। ठीक, फिर क्वेश्चन बैलेंस डाइट पे, वो हम लोग जब बैलेंस डाइट पढ़ेंगे तो वहां पे पढ़ेंगे। यहां पे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स में आज हम लोगों ने Vitamin minerals पढ़ा। कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट करो, उसको दूर किया जाएगा। Okay, bye.